Fucks up my plan. This is fucking bullshit. Okay? This, these fucking assholes, this fuck, these fucking assholes! The fuck is their problem, man? This is fucking typical bullshit!
So hey guys, basically इतने दिन के वेट और तपस्या के बाद बेसिकली हमें आज देखने को मिला है Spider-Man No Way Home का ट्रेलर। और गाइस मेरी मानो तो ये ट्रेलर बहुत ही ऑसम ट्रेलर है। यहाँ हमें बहुत ही विलन्स के हिंट्स दिए गए हैं, उसके साथ साथ Multiverse का तड़का भी देखने को मिला है। गाइस और एक बात आपको बताना चाहूंगा कि ये बेसिकली वही ट्रेलर का मॉडिफाइड वर्जन है जो बेसिकली कल लीक हुआ था। सो गाइस अब आप लोगों को ज्यादा ना पकाकर बढ़ते हैं इस ट्रेलर के ब्रेकडाउन की ओर। लेकिन गाइस उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पर नए आ गए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। सो गाइस मैं हूं इस चैनल का होस्ट और दोस्त सोहम, आप देख रहे हैं Supes Tv. सो गाइस चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस टीजर की शुरुआत में हम देखते हैं पीटर और एमजे को जो कि एक रूफटॉप पर लेटे हुए हैं। यहाँ बेसिकली एमजे एक आर्टिकल पढ़ रही होती है Spider-Man से रिलेटेड, जिसमें लिखा होता है कि पीटर पार्कर यानी कि जो Spider-Man है वो बेसिकली फीमेल्स को भी हिप्नोटाइज कर सकता है, just like a male spider. और गाइस यहीं पर इसी सीन पर हमें एक स्टीव डिटको का ईस्टर एग भी दिखता है, जहां देखेंगे तो आपको गौर से तो आपको दिखेगा डिटको लिखा हुआ, जो कि बेसिकली रेफरेंस है Spider-Man के क्रिएटर स्टीव डिटको के लिए। बेसिकली स्टैनली और स्टीव डिटको ने मिलकर Spider-Man के कैरेक्टर को बनाया। यहाँ इस सीन में पीटर पार्कर ये कहता भी है कि एमजे अब बस करो, क्योंकि यार वो अब इन चीजों से बहुत ही ज्यादा डिस्टर्ब हो चुका है, वो अब तंग आ चुका है इन सब चीजों से। फिर आगे के सीन में हम पीटर पार्कर को ये भी कहते सुनते हैं कि क्या हम इन रूफटॉप्स में ही नहीं रह सकते, क्योंकि नीचे वहां बहुत ही केओस है। बेसिकली क्या हुआ था कि फार फ्रॉम होम के एंडिंग में आपको तो पता ही होगा कि हमारे एमसीयू के अर्नब गोस्वामी यानी कि जे जोना जेमसन ने Spider-Man की आइडेंटिटी रिवील कर दी थी और उसके ऊपर मिस्टीरियो के मर्डर के चार्जेस भी लगा दिए थे, जिस कारण बहुत ही ज्यादा केओस मच चुका है और लोग Spider-Man के पीछे पड़ चुके हैं। फिर आगे हम देखते हैं कंटिन्यूटी फार फ्रॉम होम से, जहां पर बेसिकली जे जोना जेमसन ने Spider-Man को एक्सपोज कर दिया है और उसके साथ साथ उसे पब्लिक एनिमी नंबर वन भी घोषित कर दिया है। फिर आगे के सीन में हम ये भी देखते हैं कि लोगों ने पीटर पार्कर को घेर कर तस्वीरें लेना शुरू कर दिया है और उसके साथ साथ पीटर और एमजे यहाँ भागने की भी कोशिश करते हैं, पर एट the end police उन्हें पकड़ ही लेती है। फिर आगे के सीन्स में हम देखते हैं कि पीटर पार्कर यहाँ अरेस्ट हो चुका है और यहाँ बेसिकली उसे हथकड़ी पहना दी गई है और यहाँ बेसिकली कुछ ऑफिसर्स उससे पूछताछ कर रहे हैं। और अगर आप इस ऑफिसर के कॉस्ट्यूम को गौर से देखोगे तो यहाँ आपको लिखा हुआ दिखेगा DODC, department of damage control, जिसे आपने Spider-Man होमकमिंग में भी देखा होगा। यहाँ बेसिकली ऑफिसर ये बोल रहा है कि पीटर पार्कर नहीं मिस्टीरियो को मारा है, पर पीटर पार्कर यहाँ बोल रहा है कि मैंने उसको नहीं मारा, मैं ड्रोन्स ने मारा। पर यहाँ ऑफिसर ये कह देता है कि ये ड्रोन्स तो तुम्हारे ही थे। बेसिकली इन्हें यहाँ समझाना मुश्किल होता है, पर इसके बाद आता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीन। फिर हम यहाँ आगे इस सीन को देखते हैं जहाँ बेसिकली एक व्हाइट शर्ट पहना हुआ आदमी टेबल पर पीटर की केस फाइल रखता है। मेरे ख्याल से ये बेसिकली मैट मोडॉक का कैरेक्टर होने वाला है, जिसे प्ले करेंगे चार्ली कॉक्स यानी कि एक Daredevil.
सो गाइस बेसिकली वो यहाँ आया है as defence lawyer of Peter Parker. फिर आगे के सीन में हमें यहाँ पीटर पार्कर दिखते हैं जो कि वीडियो कॉल में बात कर रहा है एमजे से। एमजे बेसिकली यहाँ ये बोल रही है कि क्या तुम्हें थोड़ी सी भी खुशी नहीं है कि अब लोगों को सब कुछ पता चल चुका है, अब तुम्हें किसी से कुछ छुपाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और तुम अब फ्री हो चुके हो और तुम्हें अब किसी से झूठ बोलने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर यहाँ पीटर कहता है कि ये सिर्फ मेरे बारे में नहीं है, मेरे कारण मेरे चाहने वालों को भी तकलीफ पहुंच रही है इस कारण। और वो ये भी कहता है कि वो ये हमेशा सोचता रहता है कि वो ये सब कैसे ठीक करे। और फिर हमें बैकग्राउंड में एक सीन देखने को मिलता है जहां पर बेसिकली पीटर के आइडेंटिटी रिवील होने के कॉन्सिक्वेंसेस से पीटर जूझ रहा है। और बेसिकली यहाँ पीटर और उसके दोस्त स्कूल में एंटर कर रहे हैं जहां बेसिकली लोगों की भीड़ जमा हो चुकी है और यहाँ किसी टाइप का प्रोटेस्ट हो रहा है। और बेसिकली इस प्रोटेस्ट के यहाँ हमें रिपोर्टर्स देखने को मिलते हैं और उनमें से एक रिपोर्टर होती है बेटी ब्रांड और वो अब अपने स्कूल की तरफ से रिपोर्ट कर रही है। और फिर यहाँ इसी प्रोटेस्ट वाले सीन में हमें एक पोस्टर दिखता है पीटर पार्कर का जिसमें लिखा हुआ है डेविल इन डिस्गाइज। मेरे ख्याल से ये एक Daredevil का रेफरेंस हो सकता है या फिर ये बेसिकली मेफिस्टो का भी एक रेफरेंस हो सकता है। मैं इस थ्योरी को सीरियसली नहीं लेता, पर मैं एक बात बताना चाहता हूं आपको कॉमिक्स के बारे में कि कॉमिक्स में बेसिकली सिविल वार के बाद जब पीटर पार्कर की आइडेंटिटी रिवील हो चुकी थी तब मेफिस्टो ही था जिसने अपनी पावर्स का यूज करके पीटर पार्कर यानी कि Spider-Man की आइडेंटिटी को फिर से सीक्रेट बना दिया था। फिर आगे कुछ सीन्स में हम आंट में और नेट के इंटरोगेशन सीन्स को भी देख पाते हैं। और बेसिकली यार अब पीटर इन सब चीजों से तंग आ चुका है। फिर हम एक हैलोवीन डेकोरेशन देखते हैं जो विजर्ड जैसी दिखती है, जिसको देखकर पीटर को आइडिया आता है और वो मदद के लिए जाता है Dr Strange के पास। फिर आगे के सीन में हम यहाँ देखते हैं Dr Strange को जो कि अपने हुडी और जॉगर्स के साथ एंजॉय कर रहे हैं अपने बर्फीले सैंक्टम में। और अगर आप इस सीन को गौर से देखो तो यहाँ आपको हर तरफ बर्फ दिखाई देगी। इस चीज की दो पॉसिबिलिटीज हो सकती है। पहली पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि जब इन्फिनिटी वार में हल्क छत तोड़कर नीचे गिरा था, उस छत को Dr Strange ने अब तक ठीक नहीं करवाया। और दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि Dr Strange ने कोई स्पेल कास्ट किया होगा जो कि गलत हो गया होगा, जिस कारण सैंक्टम का ये हाल है। और फिर यहाँ एक कॉमेडी सीन होता है। उसके बाद पीटर अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह एक्सप्लेन करता है Dr Strange को। और फिर आगे के कुछ शॉट्स में हम बेसिकली यहाँ पीटर पार्कर को देखते हैं किसी का पीछा करते हुए अपने नए ब्लैक एंड गोल्ड सूट में। और बेसिकली जहां ये सीन टेक प्लेस हो रहा है ये जगह बेसिकली फिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। फिस्ट एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो गरीबों को फूड और शेल्टर प्रोवाइड करती है और इस जगह को बेसिकली फंड करता है Spider-Man का फेमस विलन मार्शियन ली, या फिर आप कह सकते हो मिस्टर नेगेटिव। आगे सब कुछ सुनने के बाद Dr Strange ये कहते हैं कि उनके पास एक ऐसा स्पेल है जो पूरी दुनिया की मेमोरीज वाइप आउट कर देगा, पर वोंग Dr Strange को सख्त मना कर देता है उस स्पेल का यूज करने से और वहां से पोर्टल खोलकर चला जाता है। और फिर पीटर को आंख मारने के बाद Dr Strange उसे अपने बेसमेंट में ले जाते हैं जहां पर ये लोग बेसिकली स्पेल को परफॉर्म करते हैं। और जब Dr Strange उस स्पेल को कास्ट कर रहे होते हैं तब Peter Parker basically Doctor Strange से कई सवाल पूछने लग जाता है कि क्या एमजे भी भूल जाएगी, क्या नेट भी भूल जाएगा, कम से कम आंट मे को तो छोड़ दो। या फिर उसके बाद वो Dr Strange को ये कहने लगता है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि कुछ सिलेक्टिव लोगों को छोड़कर पूरे दुनिया की मेमोरी वाइप कर दी जाए। Dr Strange कहते हैं कि ये स्पेल उस तरह से काम नहीं करता।
फिर आगे भी पीटर उन्हें डिस्टर्ब करता है, जिस कारण उनका ध्यान भटक जाता है और पूरी तरह से केओस फैल जाता है, क्योंकि स्पेल यहाँ पूरी तरह से रॉन्ग हो चुका है। और हमें यहाँ कुछ लाइट्स और विजुअल इफेक्ट्स दिखते हैं और उसके साथ साथ हमें टाइम ब्रांचेस भी दिखती है, जैसा कि हमने लोकी के एपिसोड के फिनाले में देखा था जब सिल्वी ने ही हू रिमेन्स को पेला था। बेसिकली इससे और भी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है कि यार Multiverse खोला तो खोला किसने, वांडा ने, सिल्वी ने या फिर Dr Strange ने? या फिर ऐसा हो सकता है कि ये तीन बड़े इवेंट जैसे कि वांडा का स्कारलेट विच बनना, सिल्वी का ही हू रिमेन्स को मार देना और Dr Strange का ये स्पेल कास्ट करना सब एक ही टाइम पर हुए हो, जिस कारण से Multiverse में केओस मच गया हो और बेसिकली Multiverse ऑफ मैडनेस शुरू हो गया। फिर कुछ आगे के सीन्स में हम Dr Strange को ये कहते हुए भी सुनते हैं कि Multiverse एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में हम बहुत ही कम जानते हैं। यहाँ बेसिकली Dr Strange ये भी कहते हैं कि उन्होंने टाइम और स्पेस के साथ छेड़खानी की है और Dr Strange यहाँ ये भी एक्सप्लेन करते हैं कि ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि पीटर पार्कर अपनी डुअल लाइफ को जीना चाहता है। और इस वॉइस के बैकग्राउंड में बेसिकली हम कुछ एक्शन सीन्स को भी देख पाते हैं। यहाँ इस सीन में बेसिकली पीटर पार्कर का पीछा Dr Strange कर रहे हैं। ये सीन बेसिकली कोई चेस सीन होने वाला है और ये सीन बेसिकली टेक प्लेस हो रहा है मिरर डायमेंशन में, जहां पर बेसिकली Dr Strange Spider-Man का पीछा कर रहे हैं। और ये क्यों कर रहे हैं ये हमें कुछ अभी तक पता नहीं है, पर ये देखकर हमें एक अंदाजा हो जाता है कि बेसिकली हमें इन दोनों के बीच में एक फाइट सीन देखने को मिल सकता है। और यहाँ कुछ आगे के सीन्स में हम बेसिकली Dr Strange और पीटर को एक ट्रेन में देखते हैं डेजर्ट में, और यहाँ बेसिकली पीटर को Dr Strange अपने मैजिक की मदद से घेर रहे हैं। और फिर आगे के कुछ सीन्स में हम बेसिकली पीटर पार्कर को उसके एस्ट्रल फॉर्म में देखते हैं और ऐसे ही कुछ सिमिलर बेसिकली एंड गेम में एंशिएंट वन ने हल्क के साथ किया था और उससे पहले Dr Strange के साथ किया था। और यहाँ हम बेसिकली पीटर के हाथ में किसी तरह का बॉक्स देखने को मिलता है और मेरे ख्याल से पीटर बेसिकली इसी बॉक्स को लेकर Dr Strange से भाग रहा है। मुझे ये तो नहीं पता कि वो बेसिकली ऐसा कर क्यों रहा है, पर मैं आपको एक बात बता सकता हूं कि इस बॉक्स का यूज बेसिकली Multiverse से आए हुए अलग अलग विलेंस को कैप्चर करने के लिए होगा। और फिर यहाँ हम पीटर को उसके आयरन स्पाइडर सूट में देख सकते हैं और बेसिकली इसमें कुछ माइनर अपग्रेड्स भी हुए। सो गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं इस टीजर ट्रेलर में दिखने वाले विलेंस के बारे में। फिर आगे हम यहाँ इस सीन को देख पाते हैं जहां बेसिकली हमें डेली बिगल की एक वैन देखने को मिलती है और उसके साथ यहाँ कुछ रिपोर्टर्स है और बेसिकली तभी यहाँ पर एक लाइटनिंग स्ट्राइक करती है और बैकग्राउंड में एक सैंड स्टॉर्म भी चल रहा होता है। इससे बेसिकली दो विलन्स तो कंफर्म हो जाते हैं, पहला जेमी फॉक्स का Electro और दूसरा Sandman. और ये बात पहले से कंफर्म थी कि जेमी फॉक्स अपने इस रोल के लिए वापस आने वाले हैं और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा था कि इस बार Electro का लुक कुछ चेंज होगा। जैसे पहले हमें ब्लू लाइटनिंग देखने को मिलती थी, इस बार येलो लाइटनिंग देखने को मिलेगी। लेकिन इसके बाद वाला सीन बहुत ही ऑसम है जहां बेसिकली हम पीटर के स्पाइडर सेंस को ट्रिगर्ड होता हुआ देख सकते हैं और यहाँ बेसिकली हम पीटर के पीछे से किसी तरह के क्रिएचर को उस पर हमला करते हुए देख सकते हैं। बहुत लोग इसे वेनम कह रहे हैं, पर मैं नहीं मानो तो ये बेसिकली Lizard है। और बेसिकली इससे पहले हमने Lizard को अमेजिंग Spider-Man 1 मूवी में देखा था और बेसिकली यहाँ Lizard पीटर पर हमला करने की कोशिश तो करता है लेकिन कर नहीं पाता क्योंकि वो यहाँ Dr Strange की किसी स्पेल के कारण कैद है। फिर नेक्स्ट सीन में हम बेसिकली देख सकते हैं Electro और Sandman को अगेंस्ट Spider-Man और बेसिकली यहाँ पर पीटर अपने ब्लैक एंड गोल्ड सूट और कुछ टॉय लीक्स के हिसाब से बेसिकली पीटर इस सूट का यूज करेगा फॉर मल्टीवर्सल ट्रैवल और इसमें वो मैजिक का भी यूज कर पाएगा और वो ये सूट बेसिकली यूज करेगा अगेंस्ट Electro. फिर हमें नेक्स्ट सीन में देखने को मिलता है Green Goblin का पंपकिन ग्रेनेड। फिर हमें बैकग्राउंड में Green Goblin की इविल हंसी भी सुनने को मिलती है और ये सीन बेसिकली कंफर्म कर रहा है विलियम डेफो के Green Goblin की इन्वॉल्वमेंट इस फिल्म में। और फिर आखिर फाइनली अपीयरेंस होता है अल्फ्रेड मोलिना के Dr Octopus का। गाइस लिटरली ये सीन गूजबम्प्स दे देता है। और गाइस ये सीन्स बेसिकली वाइब्स दे रहे थे सैम राइमी की Spider-Man मूवीज की। और इसके साथ साथ गाइस इन एक्टर्स को फिर से अपने आइकॉनिक रोल्स में देखना एक बहुत बड़ी बात है। फिर आगे के सीन्स में Dr Octopus basically Peter Parker को बोलते हैं हेलो पीटर, जिससे और एक बड़ा सवाल आता है कि Dr Octopus पीटर पार्कर को जानते कैसे हैं। मेरे ख्याल से गाइस इसकी दो पॉसिबिलिटीज हो सकती है। पहली पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि Dr Strange के स्पेल ने ठीक से काम नहीं किया और दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि यहाँ टीजर ट्रेलर में सीन्स को स्वैप किया गया है, यानी कि यहाँ अल्फ्रेड मोलिना का Dr Octopus हेलो कह रहा है Tobby Maguire के Spider-Man को, ना कि Tom Holland के। तो गाइस अगर आप इस सीन में Tom Holland के Spider-Man को ठीक से नोटिस करोगे तो उसका लुक आपको बेसिकली सिमिलर लगेगा Tobby Maguire के Spider-Man के लुक से। इन लोगों ने बेसिकली इस सीन को एज ईस्टर एग डाला होगा। और गाइस बेसिकली इस सीन में हम एक औरत को भी गाड़ी में देखते हैं जिसको बेसिकली बहुत लोग एमजे की मदर कह रहे हैं, पर मेरे ख्याल से ये लेडी असल में इस जगह की मेयर है और बेसिकली ये काम कॉमिक्स में माइल्स मोरालेस की मदर ने किया था। सो गाइस ये बेसिकली बहुत एक अच्छा मूव हो सकता है माइल्स मोरालेस को एमसीयू में इंट्रोड्यूस करने का। और गाइस इस ट्रेलर के आखिर में हमको देखने को मिलता है एक कमाल का सूटअप सीन और यहाँ हो जाता है ट्रेलर खत्म। तो गाइस इस ट्रेलर से ये बात कंफर्म हो जाती है कि ये मूवी एक Spider-Verse मूवी होने वाली है और उसके साथ साथ the trailer was epic, literally awesome. बस अब एक ही दुआ करो कि कोविड का प्रकोप ज्यादा ना हो और थिएटर्स खुले रहे ताकि हम इस मूवी को दिसंबर में जाकर थिएटर्स में एंजॉय कर पाए। सो गाइस कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये ट्रेलर कैसा लगा। सो गाइस यहाँ पर हो जाता है ट्रेलर ब्रेकडाउन खत्म। सो गाइस मैं आपको मिलूंगा अपनी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।